नमस्कार फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से एजुकेशनल चैनल में स्वागत है। और आज की वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं N I R F ranking 2020 and second आपका QS world university ranking 2020-21। तो हाल ही में आपकी ये दो जो हायर एजुकेशन से जुड़े हुए इंस्टीट्यूट्स हैं उसको रैंक प्रदान करते हैं। आपका एन I R F सिर्फ और सिर्फ इंडिया के उच्च शिक्षा से संबंधित जो भी शिक्षण संस्थान है उसको रैंक प्रदान करता है, और क्यू एस जो है वो वर्ल्ड लेवल पे, यानी कि जितनी भी देखें कंट्री हैं उसके अंतर्गत आने वाली उच्च शिक्षा से संबंधित जो भी शिक्षण संस्थान है उसको रैंक प्रदान करती है। ठीक है, तो ये आपके नेट पेपर वन के हायर एजुकेशन सिस्टम के पार्ट के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। अगर आपके एग्जाम में इससे क्वेश्चन पूछा जाए तो आप अगर थोड़ा सा अवेयर रहेंगे, थोड़े से अपने माइंड में इस, इस डेटा को सेट कर लेंगे तो आपसे टू मार्क्स मिस नहीं होगा एग्जाम में। ठीक है, तो चलिए आपको हम ले चलते हैं यहाँ पे मेन आपका जो डेटा है उस पर। तो देखिए, आपका सबसे पहले एन I R F पे बात करेंगे, जिसका फुल फॉर्म है नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क, जो कि शॉर्ट फॉर्म में हम जानते हैं एन I R F, और जिसको डेवलप किया था M H R D, ministry of human resource and development, और सबसे पहले इसको डेवलप किया गया था ट्वेंटी नाइन्थ सितंबर टू थाउजेंड फिफ्टीन को। और अगर आ, मैं सही हूँ तो टू थाउजेंड आपका सिक्सटीन में पहली बार इसने रैंक प्रदान किया था भारतीय शिक्षण संस्थानों को। और आपको एक चीज़ और याद रखना है, ये जो एन I R F है वो जो अपने पास पैरामीटर रखती है, जिसके आधार पे आपके उच्च शिक्षा से संबंधित जो भी शिक्षण संस्थान है उसको जो रैंक प्रदान करती है, उसके लिए फाइव पैरामीटर, यानी उसको तोलने के लिए, मोलने के लिए अगर देखें तो पांच पैरामीटर यूज करती है। सबसे पहला पैरामीटर है आपका teaching learning and resources, second parameter आपका है research and professional practices, third parameter है आपका ग्रेजुएशन आउटकम्स, एंड फोर्थ आपका पैरामीटर है आउटरीच एंड इंक्लूसिविटी, एंड आपका फिफ्थ जो है आपका परसेप्शन है। तो इसको थोड़ा सा अपने माइंड में रखिएगा, ताकि अगर एग्जाम में कहीं पे पैरामीटर पूछ दे एन I R F का, तो आप इसको अपने कोड में सही से सेलेक्ट करके करेक्ट आंसर दे सकें। ठीक है, तो इसको याद रखिएगा। और आपका अब चलते हैं मेन आपके पॉइंट पे, जो कि एन I R F का जो रैंकिंग 2020 का ओवरऑल रैंकिंग है उस पर डिस्कस करते हैं। तो देखिए, टॉप टेन, टॉप ट्वेंटी, टॉप फिफ्टी हमें नहीं देखना है, हमें देखना है टॉप फाइव, टॉप थर्ड में कौन कौन से इंस्टीट्यूट्स आए। तो देखिए, ओवरऑल रैंकिंग पे बात करते हैं तो सबसे पहले I I T Madras, Indian Institute of Madras Tamil Nadu सबसे पहला स्थान रखा है N I R F two thousand twenty में।
आईआईटी मद्रास आपको याद रखना है, इसका स्कोर भी थोड़ा सा अगर आप ध्यान रखेंगे तो हो सकता है कहीं पे आईआईटी मद्रास का स्कोर कितना रहा, ठीक है, ये आपके एग्जाम में पूछ सकता है और चार ऑप्शन दे सकता है और आपका अलग-अलग स्कोर दे सकता है। तो अगर आपको पता रहेगा तो उसका आप स्कोर सेलेक्ट कर लेंगे करेक्ट वाला, ठीक है। तो यहाँ पे तमिलनाडु का जो आईआईटी मद्रास है, ठीक है, उसका स्कोर रहा 85.31। सेकेंड आपका रैंक प्राप्त किया है Indian Institute of Science IISc Bengaluru ने, कर्नाटका, इसका स्कोर रहा 84.18। थर्ड आपका आईआईटी दिल्ली, इसका स्कोर रहा 81.33 एंड आपका फोर्थ प्लेस पे रहा आपका आईआईटी बॉम्बे महाराष्ट्र, जो कि स्कोर गेन किया 80.75। आईआईटी खड़गपुर जिसका प्लेस रहा फिफ्थ, रैंक रहा फिफ्थ एंड वेस्ट बंगाल का ये आपका इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी जो है इसने स्कोर गेन किया 75.85। तो आपको पांच ये इंस्टीट्यूट्स का नाम याद रखना है। पहले IIT Madras, IISc Bengaluru, IIT Delhi, IIT Bombay and Kharagpur. तो चलिए अगर पांच नहीं तो आपको तीन तो याद ही रखना है, एकदम फिक्स रट्टा मार लेना है, रट लेना है दिमाग में, मद्रास, बेंगलुरु और दिल्ली, ठीक है, मद्रास, बेंगलुरु और Delhi, M B D, M B D आपको याद रखना है, आईआईटी मद्रास, आईआईएससी बेंगलुरु और आईआईटी दिल्ली, ठीक। ओवरऑल रैंकिंग की बात हो गई। अब चलिए कैटेगरी वाइज देखते हैं। देखिए यूनिवर्सिटी रैंकिंग पे बात करते हैं, यानी कि आपके इंडिया में जो यूनिवर्सिटी हैं उसमें टॉप कौन-कौन से यूनिवर्सिटी रहे। तो टॉप फाइव को हमने यहाँ पे रखा है। तो सबसे पहले आपका आईआईएससी है, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस जो है टॉप पे रहा यूनिवर्सिटी रैंकिंग में। सेकंड आपका जेएनयू, जवाहरलाल जवाहर नेहरू लाल नेहरू यूनिवर्सिटी है आपका। थर्ड आपका बीएचयू बनारस हिंदू विश्वविद्यालय है, ठीक है। फोर्थ प्लेस पे आपका अमृता विश्व यूनिवर्सिटी रहा एंड फिफ्थ प्लेस पे आपका जादवपुर यूनिवर्सिटी। तो थर्ड आपका जो थ्री आपका फर्स्ट सेकंड थर्ड आपको याद रखना है, I S C, J N U, B H U, ठीक। यूनिवर्सिटी रैंकिंग की बात की है हमने यहाँ पे। अब देखिए इंजीनियरिंग की बात की जाए तो इसमें IIT Madras, IIT Delhi, IIT Bombay, ठीक, आपको इतना याद रखना है इंजीनियरिंग रैंकिंग के अंतर्गत ये तीन टॉप पे रहे। मैनेजमेंट रैंकिंग पे बात किया जाए तो आपका Indian Institute of Management Ahmedabad, आपका इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ आपका मैनेजमेंट आपका Bengaluru, Indian Institute of Management Calcutta and fourth place पे रहा आपका लखनऊ। तो ठीक है, आपको याद रखना है अहमदाबाद, बेंगलुरु, कलकत्ता, ये आपका मैनेजमेंट के अंतर्गत टॉपिस्ट यूनिवर्सिटी रहे टॉप थ्री के अंतर्गत।
आपका कॉलेज रैंकिंग पे देखा जाए तो कॉलेज रैंकिंग पे यहाँ देखिए सबसे पहले आपका मिरिंडा हाउस फर्स्ट प्लेस पे जो कि Delhi, Lady Shri Ram college of for women Delhi आपका सेकंड प्लेस पे, थर्ड प्लेस पे आपका Hindu college Delhi and fourth place पे आपका Saint Stephen's college Delhi and fifth place पे रहा आपका प्रेसिडेंसी कॉलेज चेन्नई तमिलनाडु। तो आपको तीन याद रखना है कम से कम, आपको मिनिमम आपका Mirinda House, Lady Shri Ram college for women and Hindu college, ये कॉलेज के अंतर्गत जो रैंकिंग प्रदान की गई, कॉलेज के कैटेगरी के अंतर्गत जो NIRF ने रैंकिंग दी उसके अंतर्गत ये तीन आपके टॉप रहे। अब देखिए यहाँ पे डेंटल की बात की गई है, डेंटल रैंकिंग को सबसे देखें तो पहली बार इसको 2020 में शामिल किया गया रैंक के लिए, तो ये एक कैटेगरी न्यू थी 2020 के अंतर्गत। तो इसमें सबसे पहले आपको Maulana Azad institute for dental science इसने टॉप प्लेस स्थान मतलब प्राप्त किया। सेकेंड रैंकिंग पे आपका Manipal college for dental science रहा एंड थर्ड प्लेस पे आपका डॉक्टर डी वाई विद्यापीठ रहा। तो आपको याद रखना है कि सबसे पहली बार जो डेंटल को शामिल किया गया है, डेंटल डेंटल के अंतर्गत जो इंस्टीट्यूशंस हैं उसको शामिल किया गया है रैंकिंग में आपके NIRF के। तो हो सकता है एग्जाम में पूछ दिया जाए कि किसको 2020 में पहली बार रैंक प्रदान करने के लिए शामिल किया गया, किस कैटेगरी को, तो याद रखिएगा वो डेंटल कैटेगरी है। और इसके टॉप थ्री आपके इंस्टीट्यूट हो गए, Maulana Azad institute of dental science, आपका Manipal college of dental science, आपका डॉक्टर डी वाई विद्यापीठ, ये तीन हैं। अब ये तो बात हो गई आपके NIRF की। अब बात करते हैं QS WORLD UNIVERSITY RANKING पे, ठीक है, QS WORLD UNIVERSITY RANKING. तो जैसे इंडिया का आपका NIRF था तो इंडिया उसको देखता है, ये आपका यूनाइटेड किंगडम के अंतर्गत जो वर्ल्ड यूनिवर्सिटी देखें, वर्ल्ड यूनिवर्सिटीज़ को रैंक प्रदान करने का काम करता है QS, ठीक है। तो ये है आपका annual publication of university ranking, यानी कि ये हर वर्ष जैसे NIRF रैंक प्रदान करता है, ये भी हर वर्ष प्रकाशित करता है यूनिवर्सिटी रैंकिंग को, और बाई QS यानी क्वार्कली साइमंड्स के द्वारा ये प्रदान करता है रैंकिंग। तो QS WORLD UNIVERSITY RANKING ये प्रदान करता है आपका वर्ल्ड लेवल पे जो आपके इंस्टीट्यूशंस हैं उच्च शिक्षा से संबंधित उसको रैंक देता है। तो यहाँ पे दो ही हम कैटेगरी को रैंक के लिए यहाँ पे आपके लिए लेके आए हैं, यानी दो कैटेगरी ही सिर्फ आपके लिए इंपॉर्टेंट है, पहला ओवरऑल और सेकंड आपका इंडिया लेवल पे, ठीक। इसके अलावा हमें कुछ और जानने की ज़रूरत नहीं है। देखिए वर्ल्ड लेवल पे ओवरऑल की बात करें तो आपके टॉप थ्री आपको याद रखना है, लेकिन आपके देखें तो टॉप फाइव हमने यहाँ पे रखा है ताकि अगर कुछ एक्स्ट्रा आगे बढ़ के आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है तो उसका करेक्ट आंसर आप दे सकें।
तो देखिए काफ़ी फेमस आपका मैसाचुसेट्स आपका इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी एमआईटी, ठीक, ये आपका जो है यूनाइटेड स्टेट्स का, ये आपका देखें तो कई बार से दो से तीन बार से देखें इसी प्लेस पे रहा है, ठीक है। तो ये आपका सबसे टॉप रहा क्यूएस 2020-21 के अंतर्गत जो आपका रैंक प्रदान किया गया। सेकेंड आपका स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी, ये भी यूनाइटेड स्टेट का रहा। थर्ड प्लेस पे आपका हार्वर्ड यूनिवर्सिटी यूनाइटेड स्टेट का रहा। ये तीनों यूनिवर्सिटी प्रीवियस टाइम पे इसी रैंक पे ही रही थी। फोर्थ प्लेस पे देखिए कैलिफोर्निया इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी आपका यूनाइटेड स्टेट्स का ये भी है। एंड फिफ्थ आपका university of Oxford United Kingdom का है। तो आपको याद रखना है तीन आपका मैसाचुसेट्स, आपका स्टैनफोर्ड एंड हार्वर्ड, ठीक है। एमएसएच आपको याद रखना है क्योंकि इससे आपका क्वेश्चन बन सकता है, क्योंकि ये आपका देखा जाए तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये रैंकिंग है। क्यूएस हो गया आपका, टीएचई हो गया आपका, एनआईआरएफ हो गया, ये तीन चार कुछ इंपॉर्टेंट रैंकिंग प्रदाता जो हैं इसको आपको आ, मतलब इसको आ, अपने माइंड में इन सब के जो रैंकिंग को अपने माइंड में आपको रखना है, क्योंकि इससे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पहले भी पूछे जाते रहे हैं। अब इंपॉर्टेंट है आपका इंडिया के इंस्टीट्यूट जो हैं इस रैंकिंग में कौन से स्थान प्राप्त किए, कितना इनका स्कोर रहा, और आपको याद रखना है कि टॉप 200 में टॉप 200 में कौन कौन से इंडिया के इंस्टीट्यूट्स हैं जिसको क्यूएस ने रैंक में शामिल किया है 200 के अंतर्गत। तो बता दें आपको 1000 इंस्टीट्यूट्स को जो है क्यूएस ने अब की बार रैंक प्रदान की है। तो यानी 1000 जिनको रैंक मिला उसमें 2000 के अंतर्गत, यानी two thousand sorry two hundred के अंदर जो आपके इंस्टीट्यूट्स हैं उसमें कौन कौन से हैं, तो देखिए दो हैं, फर्स्ट सेकेंड आपका IIT Bombay, Indian Institute of Technology Bombay आपका फर्स्ट प्लेस पे, एंड आपका आईआईएससी बेंगलुरु आपका सेकंड प्लेस पे। तो यानी 200 टॉप 200 में ये सिर्फ दो ही, सॉरी यहाँ पे थ्री आपके, सॉरी माफ़ करिएगा, टू टॉप 300 में आपके थ्री आपके इंस्टीट्यूट्स हैं। पहला आपका IIT Bombay, second IISc Bengaluru and IIT Delhi. ये टॉप थ्री जो आपके इंडियन इंस्टीट्यूट जो हैं ये आपके 200 के अंतर्गत हैं। तो अगर टॉप की बात करें तो आईआईटी बॉम्बे फर्स्ट प्लेस पे, आईआईएससी सेकंड प्लेस पे and IIT Delhi third place पे, आईआईटी मद्रास आपका फोर्थ प्लेस पे, आईआईटी आपका खड़गपुर फिफ्थ प्लेस पे प्लेस पे। ये रहा आपका QS WORLD UNIVERSITY RANKING के आधार पे इंडिया के जो इंस्टीट्यूट्स हैं। अब देखिए अगर वर्ल्ड लेवल पे इसकी बात किया जाए तो आईआईटी बॉम्बे को 172 प्लेस मिला था, स्थान मिला था रैंक में। आईआईएससी अगर देखें तो 185 रैंक रहा 1000 के अंतर्गत, ठीक है। यानी 1000 यूनिवर्सिटीज़ जो थी, इंस्टीट्यूट्स जो थे, उसमें एक सौ पचासवें पचासीवां स्थान रहा आईआईएससी बेंगलुरु का।
193 रहा आईआईटी दिल्ली का एंड आईआईटी मद्रास का 275, आईआईटी खड़गपुर का 341, सॉरी 14, 314। अब देखिए आईआईटी आपका बॉम्बे का स्कोर कितना रहा, ये याद आपको रखना है, 46 रहा स्कोर। आईआईटी बॉम्बे जो कि क्यूएस ने इंडिया का देखा जाए तो टॉप प्लेस दिया क्यूएस को, क्यूएस के अंतर्गत इंडिया के आईआईटी बॉम्बे को क्यूएस ने टॉप रैंक दिया सिर्फ इंडिया के अंतर्गत जो इंस्टीट्यूट्स आते हैं, और इसका स्कोर रहा 46। आईआईसी, आईआईसी को इसने दिया 44.9 स्कोर एंड आईआईटी दिल्ली को दिया 43.9 स्कोर। तो किसी का स्कोर याद रहे या ना रहे, आपको आईआईटी बॉम्बे का स्कोर याद रखना है, 46 रहा। ठीक, तो ये था आपका इंडियन इंस्टीट्यूट रैंकिंग का डिस्कशन थोड़ा सा आपके साथ। तो अब हमें लगता है कि जल्दी से जल्दी वीडियो ओवर कर देना चाहिए क्योंकि 10 मिनट से ऊपर हो गया और हमें लगता है हमारे जो व्यूअर हैं बहुत जल्दी क्या करते हैं, बोर हो जाते हैं जो है एजुकेशनल वीडियो से। ठीक है, तो चलिए अब जाके आप यूट्यूब पे गाने भी देख सकते हैं, कुछ वीडियो भी देख सकते हैं, लिसन कर सकते हैं, कोई एजुकेशनल जो है आपका, अ, वीडियोस, ठीक है, सो के भी, मतलब लेट के भी, चेतन अवस्था में ना ही अचेतन अवस्था में। ठीक है, तो जब तक कि नेक्स्ट वीडियो नहीं लाते हैं तब तक के लिए thanks for watching educational channel. आपका दिन बहुत बहुत शुभ हो।